प्रश्न तीन, सरल करें। प्रश्न तीन का पहला, माइनस तीन सौ तैतालीस एक्स का घात सात बाई का घात दो ए का घात चार बी का घात तीन बटा माइनस उनचास एक्स का घात चार बाई ए का घात तीन बी। तो इसको सरल करना है। तो इसमें देखिए उनचास उनचास सते तीन सौ तैंतालीस होता है, तो उनचास से तीन सौ तैंतालीस सात बार में काट देंगे, ठीक है। उनचास से तीन सौ तैंतालीस को भाग देंगे तो सात आएगा, यानी तीन सौ तैंतालीस को उनचास से भाग देंगे तो कितना आएगा, सात आएगा। यानी उनचास सत्य होता है तीन सौ तैंतालीस, तो उनचास से तीन सौ तैंतालीस को सात बार में काट देंगे और माइनस माइनस हो गया प्लस, माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, तो हम लिख लेंगे यहाँ पे, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो लिख लेंगे सात एक्स का घात सात माइनस, तो एक्स का घात सात को एक्स का घात चार से भाग देना है, तो एक्स का घात सात माइनस चार लिख लेंगे और बाई का घात दो माइनस एक लिखेंगे, फिर ए का घात चार माइनस तीन लिखेंगे, फिर बी का घात तीन माइनस एक लिखेंगे, ठीक है। तो x का घात सात को x का घात चार से भाग देना है, तो सात माइनस चार लिख देंगे, क्योंकि भागा में घात को घटा लेते हैं, तो सात में से चार घटाएंगे। उसी तरह यहाँ पे बाई का घात दो है और यहाँ सिर्फ बाई है, तो दो माइनस एक लिखेंगे। यहाँ पे बाई का घात कुछ नहीं है तो एक है। उसी तरह यहाँ पे देखिए ए का घात चार को ए का घात तीन से भाग देना है, तो ए का घात चार माइनस तीन लिख लेंगे। बी का घात तीन को बी से भाग देना है, तो बी का घात तीन माइनस एक लिख लेंगे। यहाँ पे कोई घात नहीं है तो एक है, तो इसका उत्तर आ जाएगा सात सात एक्स का घात सात में से चार घटाएंगे तो तीन आ गया, यानी सात एक्स का घात तीन, फिर बाई देखिए दो में से एक घटाएंगे तो एक आएगा, तो एक नहीं लिखेंगे, फिर ए लिख लेंगे, चार में से तीन गया एक आ गया तो सिर्फ ए लिखेंगे, फिर बी का घात तीन में से एक घटाएंगे तो दो आएगा, तो इसका उत्तर आ गया सात एक्स का घात तीन बाई ए बी स्क्वायर।
दूसरा, दूसरा प्रश्न है पंद्रह X square by Q Z का घात चार बटा दस X Y square Z Q. ठीक है, इस तरह से प्रश्न है पंद्रह X square by Q Z का घात चार दस एक्स वाई बटा दस X Y square Z Q. तो देखिए पाँच से यहाँ पे देखिए पाँच से कट रहा है, पाँच दूना दस, पाँच तिहाई पंद्रह। ठीक है, पाँच से दोनों कट रहा था, पाँच दूना दस, पाँच तिहाई पंद्रह, तो काट देंगे, पाँच दूना दस, पाँच तिहाई पंद्रह। ठीक है, अब हम लिख लेंगे तीन बटा दो एक्स का घात दो माइनस एक बाई का घात तीन माइनस दो जेड का घात चार माइनस तीन। तो यहाँ पे भागा करना है, यानी एक्स का घात दो को एक्स से भाग देना है। तो देखिए एक्स का घात दो माइनस एक लिखेंगे, क्योंकि एक्स यहाँ पे एक्स का घात कुछ नहीं है तो एक है। ठीक है, तो एक्स का घात दो माइनस एक लिख लेंगे। उसी तरह बाई का घात तीन माइनस दो लिखेंगे। देखिए बाई का घात तीन को बाई का घात दो से भाग देना है, तो भागा में क्या करते हैं, घात को घटा लेते हैं, तो तीन माइनस दो हो गया। और यहाँ पे जेड का घात चार को जेड का घात तीन से भाग देना है, तो जेड का घात चार माइनस तीन हो जाएगा। इस तरह लिख लेंगे तो इसका उत्तर आ जाएगा तीन बटा दो, दो में से एक घटाएंगे तो एक्स आएगा, तीन में से दो घटाएंगे तो बाई आएगा, चार में से तीन घटाएंगे तो एक आएगा। ठीक है, तो सिर्फ एक्स बाई जेड लिख देंगे। देखिए दो में से एक गया तो एक, एक आएगा, तो एक नहीं लिखते हैं, सिर्फ एक्स लिख लेंगे। तीन में से दो घटाएंगे तो एक आएगा, तो बाई का घात एक नहीं लिखेंगे, सिर्फ बाई लिखेंगे। उसी तरह जेड का घात एक नहीं लिखेंगे, सिर्फ जेड लिखेंगे। तो इसका उत्तर आ चुका है तीन बटा दो एक्स बाई जेड, तीन बटा दो एक्स बाई जेड। तीसरा माइनस एक सौ अस्सी एम का घात चार एन का घात छः पी का घात आठ बटा छत्तीस एम स्क्वायर एन का घात पाँच पी का घात छः। तो प्रश्न क्या है, माइनस एक सौ अस्सी एम का घात चार एन का घात छः पी का घात आठ बटा छत्तीस एम स्क्वायर एन का घात पाँच पी का घात छः।
तो छत्तीस पचे एक सौ अस्सी होता है, तो देखिए छत्तीस से पाँच बार में एक सौ अस्सी को काट देंगे, छत्तीस पचे एक सौ अस्सी, ठीक है, तो पाँच बार में कट गया। अब लिखेंगे माइनस पाँच, देखिए माइनस है यहाँ पे, ये प्लस में था तो प्लस माइनस माइनस यानी माइनस का चिन्ह देंगे, पाँच लिख लेंगे। फिर m का घात चार माइनस दो लिखेंगे, फिर n का घात छः माइनस पाँच लिखेंगे, फिर p का घात आठ माइनस छः लिखेंगे, ठीक है। तो भागा करना है, यानी भागा में घात को घटा लेते हैं, तो चार माइनस दो, m का घात चार को m का घात दो से भाग देना है, तो m का घात चार माइनस दो लिखेंगे। उसी तरह n का घात छः को n का घात पाँच से भाग देना है, तो छः माइनस पाँच लिखेंगे। अब p का घात आठ है बटा में p का घात छः है, तो p का घात आठ माइनस छः लिख लेंगे, यानी भागा में क्या करते हैं, घात को घटा लेते हैं। तो इसका उत्तर आ गया माइनस पाँच एम का घात चार में से दो गया दो आएगा, फिर एन का घात छः में से पाँच गया एक आएगा, तो एक नहीं लिखेंगे सिर्फ एन लिखेंगे। फिर पी का घात आठ में से छः घटाएंगे तो दो आएगा, तो इसका उत्तर आ गया है माइनस पाँच M square N P square.